सब्सक्राइब कीजिए DD KI PATHSHALA चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे।
हेलो my dear student, आज हम English reader class 9 unit 3 awareness about health reading A है India's Battle to Ban Chewing Tobacco का Question Answer जानेंगे। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर ध्रुव जी। तो चलो करते हैं क्वेश्चन का आंसर बनाना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, class 9 unit 3 reading A India's Battle to Ban Chewing Tobacco अर्थात तंबाकू सेवन रोकने का भारत का अभियान या संघर्ष का Question Answer बनाना प्रारंभ करते हैं। तो कंप्रीहेंशन देखते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, what difficulties might Mister Sharma's family have suffered because of his illness, अर्थात बीमारी के दौरान मिस्टर शर्मा के परिवार को किन मुसीबतों का सामना करना पड़ा। तो इसको आंसर में लिखना है। तो आंसर बनेगा, due to Mister Sharma's illness his family suffered a lot a lot as he was a potato and onion vendor, so his income was low. So he his income was low and his family was financially dependent on him. अर्थात मिस्टर शर्मा के परिवार को बहुत मुसीबतों का सामना करना पड़ा क्योंकि वह एक आलू प्याज का धंधा करता था और उसकी आय बहुत कम थी, उसका जो इनकम था लो था तथा उनका परिवार आर्थिक रूप से कमजोर और मिस्टर शर्मा पर निर्भर था, डिपेंडेंट था। तो इस तरह से ये क्या बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर बन जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं। List the activities carried out under the campaign called voices of tobacco victims, अर्थात तंबाकू से पीड़ित की आवाज़ नामक प्रचार कार्यक्रम में क्या-क्या कार्य किए गए उन्हें सूचीबद्ध करें या सूचीबद्ध कीजिए। तो सूचीबद्ध करना है हमें, तो आंसर बनाना है, बनाते हैं। आंसर बनेगा voices of tobacco victims in 2008 was initiated to advocate
for more
stringent tobacco control in India. The campaign empower cancer survivors to tell their stories to influence policy makers and raise awareness among the tobacco users about the damaging effects tobacco on health.
of
अर्थात तंबाकू से पीड़ितों की आवाज़ कार्यक्रम ने 2008 में भारत में तंबाकू नियंत्रण के लिए आवाज़ उठाई। यह कार्यक्रम कैंसर से जूझने वाले लोगों के जीवन के माध्यम से नीति निर्माता को प्रभावित करने तथा तंबाकू का उपयोग करने वाले लोगों को तंबाकू के दुष्प्रभाव से अवगत कराने से संबंधित था। तो इस तरह से यह क्या बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बन जाता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। Mister Chaturvedi public interest litigations against the use of gutkha in many states and union territories who helped him in this effort.
filed.
अर्थात मिस्टर चतुर्वेदी ने कई राज्यों और संघ राज्य पर गुटखा प्रयोग के विरुद्ध में जनहित याचिका दायर की। किन लोगों ने उनके इस प्रयास में मदद की? तो किन मदद किया उसको आंसर में लिखना है। तो आंसर बनेगा mister Chaturvedi public interest litigations with the help of other doctors and cancer survivors.
filed.
अर्थात मिस्टर चतुर्वेदी ने जनहित याचिका के प्रति मदद करने वाले लोगों में वे व्यक्ति थे जो डॉक्टर थे और कैंसर से पीड़ित थे और वो जीवित थे, है ना, तो कैंसर से पीड़ित लोग थे। तो इस तरह से बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। Which state has been most successful in banning tobacco? Give evidence in support of your answers. अर्थात किस राज्य को तंबाकू निषेध होने पर अधिक सफलता मिली, है ना। तो सबसे पहले तो बैन किया था मध्य प्रदेश ने, लेकिन सफलता किसे मिली उसको हमें आंसर में लिखना है। अपने उत्तर का प्रमाण देते हुए उसका पक्ष लिखें। तो हमें अगर हम उत्तर लिख रहे हैं तो उसका पक्ष भी लेना है, प्रमाण देना है। तो आंसर बनेगा देखो, Maharashtra, the western state of India which banned sale and manufacturing of tobacco since July 2012. In Maharashtra, manufacturing units of gutka and pan masala have been closed and the state government has seized 16 crore rupees, dollar में 2.9 million dollar worth of tobacco product, more than all other states combined, said Mahesh Jangde, commissioner of the Food and Drug Administration in Maharashtra. अर्थात महाराष्ट्र भारत का एक पश्चिमी राज्य है जो जुलाई 2012 से तंबाकू के उत्पादन तथा विक्रय पर रोक लगा दिया। महाराष्ट्र में पान मसाला और गुटखा उत्पादन को बंद करने के पश्चात राज्य सरकार ने लगभग 16 करोड़ रुपए अर्थात 2.9 मिलियन है ना डॉलर के तंबाकू उत्पाद को क्या किया, जब्त किया, जो और कई राज्यों से सम्मिलित उत्पाद के बराबर है।
इस बात का खुलासा महेश जांगड़े, आयुक्त खाद्य और नशीली दवाइयों के प्रशासक, महाराष्ट्र सरकार के द्वारा किया गया। तो ये बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। He is in a lot of pain but his children and I are in even more pain. Who is he, who is I. उसे बहुत ज़्यादा दर्द सहना पड़ता है, परंतु उससे अधिक दर्द उसके बच्चों को और मुझे उठाना पड़ता है। उक्त वाक्य में जो है मतलब ही कौन है और आई कौन है हमें लिखना है। तो इसका अभिप्राय क्या है वह हमें आंसर में लिखना है। तो आंसर बनेगा, देखो, he is Pradeep Kumar Sharma, a cancer patient, and I is Durga Sharma. He Pradeep Kumar Sharma है, एक कैंसर रोगी, और आई दुर्गा शर्मा है। तो इस तरह से ये बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर। चलो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। Which line in the lesson suggest that a person suffering from mouth cancer can pass on the disease to his और हर चिल्ड्रन। अर्थात किन पंक्तियों से पाठ में सूचना दी गई है कि जो व्यक्ति मुंह से कैंसर से पीड़ित है वो अपनी बीमारी उसके, उसकी आने वाली पीढ़ी के बच्चों तक फैलाती है, फैलती है। तो आंसर बनेगा इसका, the line in the lesson suggest that a person suffering from mouth cancer can pass on the disease to his और हर चिल्ड्रन is. अब देखो इन्वर्टेड कामा में लिखेंगे, है ना। Once diagnosed with cancer, even if a patient stop chewing tobacco, the genetic damage is irreversible. अर्थात पाठ के उन पंक्तियों में यह कहा गया है कि जो व्यक्ति मुंह से कैंसर से पीड़ित व्यक्ति अपनी बीमारी को उसके या उसकी बच्चों तक अनुवांशिक रूप से फैलाता है। यदि वह कैंसर पीड़ित व्यक्ति तंबाकू चबाना बंद भी करता है तो अनुवांशिक खराबी को बदला नहीं जा सकता। तो इस तरह से ये बन जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। How is gutkha popularise among the youth. Gutkha युवाओं में प्रचलित कैसे हुआ? तो आंसर बनाते हैं, gutkha was marketed as a mouth freshener to target youth, so gutkha got popularised among the youth. अर्थात गुटखा का बाजार में मुख शुद्धि की तरह प्रचार प्रसार किया जाता, किया गया ताकि युवाओं को आकर्षित किया जा सके और इसलिए गुटखा युवाओं में प्रचलित है। तो ये बन जाता है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। चलो अब आ जाते हैं वोकैबुलरी में। इसमें क्वेश्चन दिया गया है, rewrite the following sentences using appropriate forms of the words given in the brackets for the words और स्लैश दिया है phrases in bold, bold means गाढ़ा में, है ना। One has done for you, अर्थात शब्दों वाक्यांशों के लिए कोष्टकों में दिए गए शब्दों के उपयुक्त रूपों का प्रयोग करें।
फॉर्म का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित वाक्यों को फिर से लिखिए, आपके लिए एक किया गया है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एग्जाम्पल्स दिया गया, एग्जाम्पल दिया गया है। क्या दिया गया एग्जाम्पल में देखते हैं। You must start drinking more water, और इसमें दिया है कंज्यूम, ये आपका क्लू है। तो आंसर क्या बना देखो, you must start consuming more water, अर्थात क्या हुआ, आपको अधिक पानी पीना शुरू कर देना चाहिए। कंज्यूम लिखा है अर्थात सेवन है ना, तो नीचे वाले लाइन का हो जाएगा हिंदी में, आपको अधिक पानी का सेवन शुरू करना चाहिए, ये बना है। तो इसी के अनुसार हमें जो एक से लेकर नौ तक पॉइंट है, वन से लेकर नाइन तक जो पॉइंट है, उसको हमें आंसर के तौर पर इसका आंसर बनाना है। किसको बदलना है, बोल्ड में लिखा है तो मैं बनाता हूँ, अंडरलाइन कर लेता हूँ, है ना। तो देखो पहला दिया है इसमें, hundreds of vehicles are moving in large number toward the Kisan Mela, और कोष्टक में दिया है देखो स्ट्रीम, स्ट्रीम मीन्स होता है प्रवाह, तांता, धारा, है ना। अर्थात ये, ये कह रहा है कि किसान मेला की ओर सैकड़ों वाहन बड़ी संख्या में बढ़ रहे हैं। अब हमें चेंज क्या करना है, जो मूविंग लिखा है, है ना, क्या लिखा है मूविंग, उसको चेंज करना है। किससे सलाह लेना है, क्लू कहाँ से लेना है, यहाँ पर लिखा है ना स्ट्रीम, तो आप लोग ना मूविंग के जगह क्या लिख देना, स्ट्रीमिंग, तो आंसर बन जाएगा hundreds of vehicles are streaming in large number towards the Kisan Mela. तो ये बन जाए आपका, बन जाएगा आपका पहला नंबर का। दूसरा देखते हैं, I do not eat gutka because some of the ingredients in it can cause cancer. अब कोष्टक में दिया है देखो कार्सिनोजेनिक, अर्थात कैंसर पैदा करने वाला पदार्थ। मैं गुटखा नहीं खाता क्योंकि इसमें मौजूद कुछ तत्व कैंसर का कारण बन सकते हैं। अब जो कैन कॉज कैंसर है उसके जगह हमें यहाँ पर बदलना है और फिर से क्या लिखना है, सेंटेंस लिखना है, तो अपना आंसर बन जाएगा। देखो कैसा बनेगा, I do not eat gutka because some of its ingredients are carcinogenic. तो ये बन जाएगा आपका दूसरा पॉइंट। तीसरा देखते हैं, Duleshwari was the only one who came out safe from the plane crash. अब इसमें दिया है देखो कोष्टक में सर्वाइवर, सर्वाइवर मीन्स होता है बचा हुआ, उत्तरजीवी, जो बच गया है, है ना। तो दुलेश्वरी अकेली थी जो विमान दुर्घटना से सुरक्षित बाहर निकली। और किसके बदले में बदलना है, one who came out safe from the plane crash. तो देखो आंसर कैसे बनेगा, Duleshwari was the only survivor who came out safe from the plane crash. तो ये बन जाएगा आपका पॉइंट नंबर 3 का आंसर। चौथा नंबर देखते हैं, school will begin a campaign against alcoholism in July. अब इसमें दिया है देखो लॉन्च, लॉन्च का तात्पर्य होता है शुभारंभ, अर्थात स्कूल जुलाई में शराब के खिलाफ अभियान शुरू करेगा। अब आंसर देखते हैं क्या बनेगा, school will launch a campaign against alcoholism in July. तो ये बन गया आपका 4 पॉइंट का आंसर। अब आ जाते हैं पाँचवें नंबर के पॉइंट में, the principal has announced that severe punishment will be given to those who do not follow the school rules. अब इसमें क्या दिया है, स्ट्रिंजेंट दिया है, अर्थात कड़ी से कड़ी या कठोर ये होता है। प्राचार्य ने घोषणा की, घोषणा की है कि स्कूल के नियमों का पालन नहीं करने वालों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी, है ना। अब देखो इसमें हमें इसको बदल के आंसर बनाना है। क्लू कहाँ से लेना है, स्ट्रिंजेंट से लेना है। तो आंसर बनेगा देखो, the principal has announced that stringent punishment will be given to those who do not follow the school rules. ये बन जाएगा आपका पांचवा। छठवां नंबर देखते हैं, the government has given women the right and freedom to work in the most challenging positions in the military. अब देखो ब्रैकेट में दिया है एम्पावर। एम्पावर मीन्स होता है अधिक देना या सशक्तिकरण, है ना। तो हमें इसको बदलना है, किसको बदलना है, गिवन दिया है उसको बदल के लिखना है। तो आंसर बनेगा देखो, the government है, the government has empowered women to work in the most challenging positions in the military. तो इस तरह से क्या बन जाएगा आपका पॉइंट नंबर 6 का आंसर बन जाएगा। चलो 7 पॉइंट को देखते हैं, the forest department is doing many Planned activities for spreading the awareness of the need for planting trees. अब इसमें दिया है कैंपेन कोष्टक में, ब्रैकेट में, तो देखो किसको बदलना है, बोल्ड में क्या है, डूइंग मेनी प्लान्ड एक्टिविटीज, मैंने अंडरलाइन कर दिया है, ठीक है, तो बदलना है और आंसर बनाएंगे, तो आंसर बनेगा देखो, तो पहले इसका हिंदी में देख लेते हैं। वन विभाग द्वारा वृक्षारोपण की आवश्यकता के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए अनेक नियोजित गतिविधियां की जा रही है। कैंपेन अभियान या आंदोलन होता है, है ना, तो आंसर बनाते हैं। देखो, the forest department is campaigning for spreading the awareness of the need for planting trees, ये बन जाएगा आपके सेवन नंबर पॉइंट का आंसर। <clears throat> ठीक है, आठवां नंबर देखते हैं। Many a times the only symptom of cancer that a patient reports is a hard growth of flesh. Bracket में दिया है लंप अर्थात गांठ। ठीक है, कई बार कैंसर का एकमात्र लक्षण जो रोगी रिपोर्ट करता है वह मांस का कठोर विकास है, है ना, हार्ड ग्रोथ है। तो हमें हार्ड ग्रोथ को बदलना है और सेंटेंस फिर, फिर से बनाएंगे तो आंसर बन जाएगा। तो आंसर बनेगा देखो, many a times the only symptom of cancer that a patient reports is a lump of flesh, ये हो जाएगा। ठीक है, नौवां नंबर पॉइंट देखते हैं। फुल फॉर्म ऑफ, पूर्ण रूप किसका, एफ एस एस ए का और एफ डी ए का। तो देखो full form F S S A का होगा, एफ एस एस ए का होगा। ठीक है, तो इसका पहले लिखते हैं तो आंसर बनेगा ये वाला का, पहले का food safety and standards act, ये बन जाएगा। ठीक है, एफ डी ए का लिखते हैं फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, तो ये बन जाएगा आपका नब्बे पॉइंट का आंसर। और साथ ही हम इस लेसन का, इस चैप्टर का भी Question Answer यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ यह वीडियो जो है आपके लिए बहुत ही सहायतार्थ होगा, हेल्पफुल होगा। और अन्य वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सब्सक्राइब कीजिए और दबाइए बेल आइकन को, ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो इसी आशा के साथ आज का क्लास हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।